क्या मंदिर की वजह से इकोनॉमी आगे बढ़ सकती है? कांग्रेस पार्टी मंदिर और इकोनॉमिक्स इस पर आरोप प्रत्यारोप कर रही है। कांग्रेस पार्टी मंदिर की इकोनॉमिक्स को लेकर सवाल खड़े कर रही है। क्या मंदिर की वजह से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है? आज के एपिसोड में हम श्री राम जन्मभूमि मंदिर, उसके साथ जुड़ी हुई इकोनॉमिक्स और उस इकोनॉमिक्स पर खड़े हुए सवाल या निशान के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Mayur Parikh. भारत में टेलीकॉम क्रांति के जनक सैम पित्रोड़ा ने Twitter यानी एक्स के माध्यम से मंदिर इकोनॉमिक्स पर बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा है कि बीजेपी मंदिर भरोसे है और विकास की बातें, डेवलपमेंट की बातें, इकोनॉमिक्स की बातें बगल हो चुकी है और मंदिर की बातें ज्यादा हो रही है। क्या इससे डेवलपमेंट हो सकता है? सैम पित्रोड़ा का ये ट्वीट बहुत बड़े पैमाने पे वायरल हुआ। इसे लेकर एक बहस छिड़ चुकी है। आज के एपिसोड में हम इसी बहस पर विस्तार से बात करेंगे। क्या वाकई में मंदिर की इकोनॉमिक्स होती है या फिर इकोनॉमिक्स के नाम पर आस्था का व्यवसाय होता है? पूरे मामले को समझने से पहले हमें यह जानना बेहद जरूरी है कि इकोनॉमिक्स, business, ट्रेड, मुनाफा, ये सब क्या होता है। एक सीधी और सादी भाषा में मैं आपको बताऊं तो इकोनॉमिक्स और डेवलपमेंट इसे कहते हैं जैसे कि एक बंजर जमीन हो, उस बंजर जमीन पर कोई इमारत बन जाए, इमारत बनने की वजह से कई सारी ट्रेड इंडस्ट्री और business को काम मिले, रोजगार मिले, उस बिल्डिंग के अंदर काम करने के लिए कई सारे लोग आए, जिसकी वजह से इकोनॉमी आगे बढ़े। दूसरा उदाहरण हो सकता है कहीं एक बंजर जमीन पड़ी हो जिसके ऊपर कोई फैक्ट्री बने, उस फैक्ट्री से कार, स्कूटर या अन्य किसी चीज का निर्माण हो जिसे लोग पैसे देकर खरीदें और उस जगह पर कई सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, साथ ही कई सारे लोग उस इंडस्ट्री के साथ जुड़ जाएं और अपनी रोजी रोटी चलाएं। इससे जीडीपी को फायदा मिलता है। आइए अब बात करते हैं सैम पित्रोड़ा के दावे पर। सैम पित्रोड़ा ने यह दावा किया है मंदिर ये कोई इकोनॉमिक्स नहीं हो सकता, इकोनॉमिक्स के दावे खोखले हैं।
दोस्तों, अगर उनके नजरिए से देखा जाए तो ये बात उनके नजरिए से सही जाती है, लेकिन इसका एक और भी पहलू है जो जानना जरूरी है। दोस्तों, श्री राम जन्मभूमि में भगवान श्री राम का मंदिर बनने के बाद डेवलपमेंट तो हुआ है, ये दावा इस समय कई सारे व्यापारी संगठन कर रहे हैं। अयोध्या के कलेक्टर को 100 मल्टीनेशनल कंपनीज की तरफ से प्रपोजल मिले हैं कि वो अयोध्या में 5 स्टार होटल बनाना चाहते हैं। इसी के साथ पूरे देश से कारीगर अब अयोध्या आ रहे हैं क्योंकि उन्हें वहां काम मिल रहा है। अयोध्या के अगल-बगल में होने वाली फूलों की खेती के लिए अब एक तैयार बाजार मिल गया है। वस्त्र उद्योग, चित्रकार, कलाकार, साधु संत, ये सभी कोई अयोध्या की ओर पहले के मुकाबले अधिक आएंगे क्योंकि यहां उन्हें उन लोगों से मिलने का मौका मिलेगा जो उनसे मिलना चाहते हैं, उन्हें काम देना चाहते हैं या उनकी सलाह लेना चाहते हैं, उनकी सर्विसेज लेना चाहते हैं। ऐसे में ये बात तो पक्की रही कि वहां पैसों का लेन देन बड़े पैमाने पर होगा। एक व्यापारी संगठन ने कुछ ये बात कही है कि राम मंदिर बनने की वजह से पूरे देश की इकोनॉमी पर असर होगा। जी हां, एक अनुमान के मुताबिक राम मंदिर बनने के बाद उसके मर्चेंडाइज के टी शर्ट कपड़े बनेंगे, पतंगे बनेंगी, कई सारी ऐसी चीज बनेगी जो पूरे देश में बेची जाएगी। लोगों के घर घर तक श्री राम मंदिर की छवि पहुंचेगी और उसका व्यवसाय पूरे के पूरे देश में अलग-अलग जगहों पर होगा। एक व्यापारी संगठन का यह भी दावा है कि अयोध्या में इतने बड़े पैमाने पर रोजगार निर्मिति होगी कि उत्तर प्रदेश के कई सारे लोग जो देश के अलग-अलग इलाकों में काम धंधे के लिए बाहर आए हैं, वो एक बार फिर उत्तर प्रदेश की ओर रुख कर लेंगे, खासकर अयोध्या जाएंगे। तो दोस्तों, क्या ये एक इकोनॉमी नहीं है? क्या इसे हम इकोनॉमिक्स नहीं कह सकते? क्या यहां पर पैसों का लेन देन नहीं हो रहा? क्या यहां पर जो डेवलपमेंट की एक्टिविटी होगी उससे देश की वेल्थ में बढ़ोतरी नहीं होगी? दोनों तरफ से दलीलें बहुत तेज हैं, दोनों तरफ से दावे बहुत कड़े हैं।
एक तबका ये मानता है कि मंदिर बनने से विकास नहीं होगा, दूसरा तबका ये मानता है कि मंदिर बनने से उत्तर प्रदेश में विकास जरूर होगा, लेकिन अगर एक बहुत बड़ी बाय प्रोडक्ट यहां से बनकर बाहर निकलेगी तो वो ये होगी वोट बैंक, वो ये होगी आस्था की राजनीति और वो ये होगी भगवान श्री राम में विश्वास, जो कि इस देश में लेफ्टिस्ट विचारधारा के एकदम खिलाफ है। कांग्रेस पार्टी भी इससे मात खा सकती है। ऐसे में चाहे इकोनॉमिक्स आगे बढ़े या न बढ़े, लेकिन वोट बैंक और वोटों की राजनीति जरूर आगे और पीछे होगी। इस पूरे मुद्दे पर आप क्या सोचते हैं, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो Like, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। बेल बटन जरूर दबाएं। करंट अफेयर्स के साथ जुड़े हुए इस तरह के वीडियो हम हमारी चैनल पर प्रदर्शित करते रहते हैं। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।